Friends, welcome to our channel Ab Padhega India. हमने पिछला लेक्चर देखा है, वो पिछला जो लेक्चर था वो mixture एंड एलिगेशन का फर्स्ट लेक्चर था। ये हम सेकंड लेक्चर लेकर के आ रहे हैं और इसमें जो उसमें जितने क्वेश्चंस थे उससे अलग टाइप्स के क्वेश्चंस इसमें आपको देखने को मिलेंगे। चलो तो इस लेक्चर का पहला क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं। वो क्वेश्चन है कि फाइव सॉरी वन मिनट, इसका फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि five litre is taken out from a container full of water and filled by pure milk. This process is done for one more times. Uh, then ratio of milk and water in the final solution becomes sixteen is to nine and find the capacity of the container. कह रहा है क्वेश्चन में कि एक किसी कंटेनर में जो पानी से भरा हुआ है उससे पाँच लीटर पानी निकाल दिया जाता है और प्योर मिल्क मिला दिया जाता है और ऐसा एक और बार किया जाता है तो जो फाइनल सॉल्यूशन होता है उसमें दूध और पानी का रेशियो सोलह अनुपात नौ हो जाता है। तो निकालना है कि कैपेसिटी कितनी होगी। अच्छा, आप यहाँ पर ध्यान दो, यहाँ पर मिलाया क्या जा रहा है, दूध मिलाया जा रहा है, ठीक है। एक रेशियो हमारे पास दे रखा है वो है सोलह अनुपात नौ। क्या का रेशियो है ये, दूध और पानी का रेशियो, ओके। अच्छा, आप ये बताइए पहले से क्या दिया हुआ है, पहले से तो टोटल पानी पानी के बारे में दिया हुआ है ना, तो बाद में भी हम पानी लेते हैं और कितना, सिर्फ पानी का फ्रैक्शन लेते हैं। तो पानी का फ्रैक्शन क्या हो जाएगा, पानी का रेशियो में नौ और टोटल सोलह और नौ है यानी कि पच्चीस, तो नौ बटा पच्चीस पानी हो गया, ठीक है। इस टाइप का क्वेश्चन पिछले लेक्चर में भी बताया गया है, आप अच्छे से डिस्क्राइब भी करी थी इसके, इससे रिलेटेड रूल्स को, तो आप एक बार और फिर से ध्यान से देख सकते हो कि क्या रूल था। वैसे मैं अभी भी बता दूंगी कि क्या है वो। तो जब भी इस तरीके का क्वेश्चन आता है कि एन टाइम्स की बात की जाती है कि इतने बार निकाला जा रहा है और वही बराबर अमाउंट का कोई और चीज़ मिलाया जा रहा है, तो जब भी इस तरीके की बात आ रही है, अब यहाँ पर फ्रैक्शन में बात आ रही है तो हम फ्रैक्शन में ले लेते हैं। यहाँ आप देखो हमने फ्रैक्शन में क्या किया कि इसके लिए रूल है कि वन माइनस जितना निकाला गया, तो कितना निकाला गया, पाँच लीटर निकाला गया, और किस में से, तो टोटल अमाउंट में से, टोटल पानी में से, तो टोटल ए हो गया। इसका कितनी बार निकाला गया, तो पावर में जितना बार निकाला जाता है उतनी बार, अगर तीन रहता तो तीन बार हम लिख देते, ठीक है। इतना इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, दूध की सॉरी इसमें दूध की मात्रा, सॉरी I mean पानी की मात्रा लिख देंगे तो नौ बटा पच्चीस ये हो गया फ्रैक्शन में पानी का।
ठीक है, इसे सॉल्व करेंगे, इधर स्क्वायर है तो इधर स्क्वायर रूट कर देंगे, यानी कि तीन बटा पाँच हो जाएगा। तो one minus five by A equals to three by five, इससे सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने पर आंसर आ जाएगा ए बराबर बारह दशमलव पाँच लीटर। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि how much water should be added in forty litre milk costing at uh, the rate of 25 per kg so that after selling the mixture at 24 per kg a man gets 20% profit। कह रहा है कि कितना पानी 40 लीटर दूध में मिलाया जाए जिसका रेट 24 रुपये पर केजी है, कि मिलाने के बाद अगर उसे 24 रुपये पर केजी के हिसाब से बेचा जाता है तो 20% की प्रॉफिट होती है। अच्छा, आप देख लो जब भी ऐसा क्वेश्चन रहे तो क्या कह रहा है कि 24 पर केजी अगर बेचता है वो तो बीस पर बीस प्रतिशत की प्रॉफिट होती है, मतलब कि एक्चुअल रेट कितना होना चाहिए था। तो एक्चुअल रेट निकालने के लिए हम क्या करेंगे, एक्स का 20% प्रॉफिट मतलब 120%, तो एक्स का 120% बराबर 24 सॉल्व करेंगे तो एक्स यानी कि 20 आना चाहिए था। उसका कॉस्ट प्राइस अगर 20 रखता तो बराबर बराबर रहता। तो आप ये बताओ ये है क्या, मिल्क, मिल्क पच्चीस रुपये पर केजी के हिसाब से पानी उसमें ऐड किया जा रहा है, तो पानी का रेट क्या है, पानी का रेट जीरो। और फाइनल में जो हो गया, फाइनल जब हम लोग क्या कर रहे हैं, जो उसको बेच रहे हैं, तो फाइनल जो से, उसका सेलिंग प्राइस है वो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी। सेम रूल जो पहले हमने बताया है, इसको इससे माइनस करते तो ये पाँच हो जाएगा, इसको इससे माइनस करते बीस, यानी कि मिल्क और वाटर का जो रेशियो हो जाएगा वो चार अनुपात एक हो जाएगा। अच्छा आप ये बताओ, चार यूनिट बराबर ही तो चालीस लीटर दिया गया है। अच्छा ये पहले भी पिछले लेक्चर में हमने बताया था कि ये कॉस्ट प्राइस का दिया हुआ है ना, कॉस्ट प्राइस का दिया हुआ है, तो फाइनल अगर हम रेशियो कॉस्ट प्राइस से निकालते हैं तो फाइनल हमारा जो फाइनल रेशियो आता है वो क्या आता है, वो आता है उसके क्वांटिटी का। वो लिस्ट पिछले लेक्चर में है, आप वहाँ से जाकर देख सकते हो, क्योंकि मैंने पिछले लेक्चर में बताया था कि वो लिस्ट बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप एक बार उस लिस्ट को याद कर लेते हो ना तो फिर बहुत ही आसान तरीके से इस मिक्सचर एंड एलिगेशन चैप्टर को आप बना सकते हो। तो चार यूनिट बराबर चालीस है तो एक यूनिट बराबर दस लीटर हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर जो निकालने का रहा था कि कितना मतलब पानी ऐड किया जाए तो वो निकल जाएगा कि दस लीटर। अगला क्वेश्चन है कि seven twenty nine litre milk contains milk and water in the ratio seven is to two, how much water should be added to get a new milk having milk and water in the ratio three is to seven is to three. Same question है, क्वेश्चन हिंदी में आप समझ लीजिए कि सात सौ उनतीस लीटर दूध में दूध और पानी जो है वो सात अनुपात दो के अनुपात में है। कितना पानी और मिला दिया जाए जिससे कि जो नया, अ, जो mixture बनता है उसमें दूध और पानी का अनुपात सात अनुपात तीन हो जाएगा। ठीक है। अच्छा आप ये बताओ क्या कह रहा है, सात अनुपात दो पहले था मिल्क एंड वाटर और सात अनुपात तीन हो गया बाद में। आप ये देखो कि दूध तो सेम रह रहा है ना, दूध का अनुपात सेम रह रहा है, पानी का अनुपात बढ़ रहा है, पानी का अनुपात कितना बढ़ रहा है, एक यूनिट बढ़ा। ठीक है। अच्छा ये टोटल नाइन यूनिट था ना पहले, पहले टोटल नाइन यूनिट था और यही नाइन यूनिट बराबर तो सेवन ट्वेंटी नाइन है, है ना, सेवन ट्वेंटी नाइन है, तो एक यूनिट बराबर एट्टी वन लीटर हो जाएगा, यानी कि जो वन यूनिट इसका बढ़ रहा है वो एट्टी वन लीटर बढ़ रहा है। आगे देखते हैं। A container contains milk and water in the ratio three is to two. What part milk is taken out and replaced by water so that milk and water in the final solution becomes one is to one? कह रहा है कि किसी कंटेनर में दूध और पानी का अनुपात तीन अनुपात दो है, उस दूध से कितना दूध निकाला जाए और उसी के जगह कितना दूध डाल दिया जाए जिससे दूध और पानी का अनुपात एक अनुपात एक हो जाएगा, ये कह रहा है। अच्छा आप देखो मिल्क और वाटर का अनुपात कितना है, तीन अनुपात दो, और बाद में कितना हो जा रहा है, तीन एक अनुपात एक। अच्छा इसमें से दूध निकाला जा रहा है और रिप्लेस क्या से किया जा रहा है, आप देखिए रिप्लेस पानी से किया जा रहा है ना, मतलब कि दूध जो है दूध का परसेंटेज तो बराबर रह जाएगा। ठीक है, तो आप देखिए दूध को हमने क्या किया, इक्वल कर दिया, तीन अनुपात तीन कर दिया। ओके, तीन अनुपात तीन दूध को कर दिया तो क्या हुआ, पानी भी बढ़ गया, तीन से मल्टीप्लाई कर दिया, दूध दूध को बराबर कर दिया तो पानी बढ़ गया। पानी कितना बढ़ रहा है, एक यूनिट बढ़ रहा है। अच्छा ये पहले था कितना, तीन अनुपात दो यानी कि पाँच यूनिट था, पाँच यूनिट था ना ये, ओके। और अब कितना हो गया, छः यूनिट हो गया। यहाँ देखिए तो पहले पाँच और फिर ए, एक यूनिट बढ़ रहा है यानी कि छः यूनिट। ओके, ये हो जाएगा इसका आंसर। अगला क्वेश्चन हम ध्यान देंगे, are there two alloy, there are two alloy having copper and zinc in the ratio four is to one and one is to three respectively. Ten K G of first alloy and sixteen K G of second alloy and, uh, some pure copper are melted, then new alloy is, uh, formed having copper and zinc in the ratio तीन अनुपात दो, uh, to, uh, find, uh, the weight of new alloy. क्या रहा है कि किसी धातु से कोई मिश्रण है उसमें क्या है कि कॉपर और जिंक है चार अनुपात एक और एक अनुपात तीन के रेशियो में, दस के जी पहला एलॉय का और सोलह के जी दूसरे का, और कुछ कॉपर को मेल्ट किया जाता है तो नया जो एलॉय बनता है वो क्या है, कॉपर और जिंक का रेशियो उसमें तीन अनुपात दो हो जाता है। तो निकालने कर रहा है कि नए जो एलॉय है उसका वेट कितना होगा। ठीक है, ये क्वेश्चन जितना लग रहा है कॉम्प्लिकेटेड आपको देखने में उतना है नहीं है, आप ध्यान से देखो। अच्छा आप ये बताओ, फर्स्ट में कॉपर और जिंक का रेशियो क्या है? फर्स्ट में कॉपर जिंक का रेशियो चार अनुपात एक है। ओके, कह रहा है कि पहले का दस के जी, अच्छा ये दोनों को आप मिलाओगे तो पाँच हो रहा है ना, पाँच यूनिट, तो फाइव यूनिट ये हो रहा है और टेन के जी निकाला जा रहा है ना, ऐसा कर सकते हैं five unit equals to ten, तो वन यूनिट इक्वल्स टू टू, तो इसमें यानी कि अगर के हिसाब से देखा जाए तो कॉपर आठ हो जाएगा और जिंक दो हो जाएगा, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो। सेकंड में कह रहा है कि सोलह के जी निकाला जा रहा है, चार यूनिट यहाँ है, चार यूनिट बराबर सिक्सटीन, तो एक बराबर चार हो जाएगा, तो चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए, चार और बारह हो जाएगा, यानी कि सोलह के जी के बराबर ही हो जाएगा। ये दोनों चीज़ तो हम लोग देख लिए। और क्या कर रहा है कि कुछ कॉपर ऐड किया जा रहा है, कितना वो नहीं बता रहा, कुछ कॉपर ऐड किया जा रहा है, तो हमने मान लिया कि एक्स ऐड किया जा रहा है। ये दोनों का तो फाइनल नंबर निकल गया, इसका इसका एक हमने एक्स मान लिया और यही एक्स का वैल्यू निकालना है। तो ऐसे हम कर सकते हैं इसे, ये हो गया twelve plus x is to fourteen equals to कितना दे रखा है, तीन अनुपात दो के अनुपात में हो जाते हैं। तो इसे ऐसे कर सकते हैं सॉल्व करने के लिए, आप देखो इसे सॉल्व करने के लिए twelve plus x by fourteen equals to three is to two, कोई दिक्कत नहीं। जब ये ऐसे हो गया, इसको सॉल्व करने के लिए यहाँ ऐसे करिए, सेवन से इसको कट कर दीजिए, सात तिया इक्कीस, यानी x equals to twenty one minus बारह था तो ट्वेल्व, यानी कि x equals to nine, nine K G x हो गया। तो टोटल वेट जो हो गया वो कितना हो जाएगा, टोटल वेट, टोटल वेट निकालना है ना, तो टोटल वेट ये तो रेशियो हमारे पास था, यानी कि बारह प्लस नौ और प्लस चौदह, यही तो टोटल वेट होगा, यानी कि थर्टी फाइव हो जाएगा टोटल वेट इसका, न्यू एलॉय का। In what ratio must a man mix three types of sugar costing at rate twenty per kg, thirty per kg and forty per kg, that rate of the final mixture become twenty eight per kg.
अच्छा, इस तरीके का दिया रहे तो जब भी तीन तरीके, तीन टाइप्स के को दिए हुए हैं कि नहीं, तीन टाइप्स का और सभी का रेट दिया हुआ है और उन्हें मिलाने पर दे रखा है, जब भी इस तरीके का क्वेश्चन आएगा तो सीधा आप लोग लिख दीजिएगा, क्योंकि वो डिफाइन नहीं किया जा सकता, वो सॉल्व वैसे अगर तीन रेशियो दिया हुआ है, तीन का वजन दिया है या तीन का रेट दिया है तो हम उसको सॉल्व नहीं कर सकते। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो आप लिख दीजिए, जो ऑप्शन आएगा आपके सामने आएगा कि ज्ञात नहीं किया जा सकता, कैन नॉट बी डिटरमाइंड, तो वो आप उसका जवाब कर दीजिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, समान मात्रा, हाँ अच्छा अभी आपका ये है tea worth rupee one twenty six per K G and one thirty five per K G are mixed with a third variety in the ratio one is to two. If mixture is worth fifty three, one fifty three per K G, then find the price of third variety. कह रहा है कि चाय है एक सौ छब्बीस पर के जी, एक सौ पैंतीस पर के जी का, उसको तीसरे वैरायटी के चाय के साथ आ, मिक्स किया गया है एक अनुपात दो में। अगर जो फाइनल जो मिक्सचर आता है उसका रेट एक सौ तिरपन पर के जी है, तो निकालना है कि थर्ड वैरायटी का रेट क्या है। हाँ, क्या कर दिया ये, आप ये देखो किस अनुपात में मिलाया जा रहा है, एक अनुपात एक अनुपात दो में के अनुपात में मिलाया जा रहा है ना, एक सौ छब्बीस, एक सौ पैंतीस, और इसको हमने क्या मान लिया, एक्स के जी मान लिया, और फाइनली कितना हो रहा है ये एक एक दो, यानी कि चार यूनिट हो रहा है। ये चार यूनिट को क्या एक सौ तिरपन के रेट में बेचा जा रहा है ना। मल्टीप्लाई करिए एक सौ छब्बीस में एक से तो एक सौ छब्बीस, एक सौ पैंतीस में एक से एक सौ पैंतीस, और plus two x equals to इतना, चार यूनिट है तो एक्स का वैल्यू निकल जाएगा, एक्स का वैल्यू आ जाएगा one seventy five point five rupees. ये है क्या थर्ड जो वैरायटी है उसका रेट निकल गया। ओके चलो इसके अलावा हम कुछ और जो सेलेक्टेड क्वेश्चंस थे वो देख लेते हैं। ये क्वेश्चंस हिंदी में है तो आप देख लो। समान मात्रा वाले दो प्रकार के मिश्रणों में दूध और पानी का अनुपात चार अनुपात तीन और तीन अनुपात दो है। यदि पहले का दो प्रतिशत दूसरे में मिला दिया जाए तो दूसरे मिश्रण के कुल मात्रा का साठ प्रतिशत भाग में दूध और पानी का अनुपात ज्ञात करें। अच्छा अच्छा एक और चीज़ मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं, जैसे कि मैं मोस्टली जो क्वेश्चन स्टार्टिंग का लेक्चर जो लिया करती हूँ वो इंग्लिश में लिया करती हूँ, लेकिन साथ ही साथ उसका हिंदी भी बता दिया करती हूँ कि इसका हिंदी क्या होगा। इंग्लिश है, आप चाहो तो इसको हिंदी में, सॉरी हिंदी में जो क्वेश्चन है उसे आप चाहो तो इंग्लिश में बता दूँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि चाहे कोई भी हो, अगर इंग्लिश मीडियम हो या हिंदी मीडियम हो, हमारा जो अपना लैंग्वेज है वो हिंदी है। तो हिंदी में अगर किसी चीज़ को डिस्क्राइब किया जा रहा है, ऑब्वियसली सी बात है, अगर इंग्लिश का भी क्वेश्चन है तो आप उसे हिंदी में डिस्क्राइब करते हो, हिंदी का भी क्वेश्चन है तो हिंदी में डिस्क्राइब करते हो। हिंदी इन द सेंस कि जो हमारे पास लोकल लैंग्वेज है, नॉर्मल सा लैंग्वेज जिसको हम लोग बोलचाल की भाषा कहते हैं, उसमें अगर हम डिस्क्राइब करते हैं तो मुझे लगता है कि प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो कह रहा है कि टू टाइप्स के मिक्सचर्स हैं, मिल्क एंड वाटर, जिसमें जिसका ratio four is to three और थ्री इज टू टू है। अगर फर्स्ट ये कह रहा है कि फर्स्ट का ट्वेंटी परसेंट एंड सेकंड का सिक्सटी परसेंट को मिला दिया जाता है तो उसमें जो फाइनल आएगा उसमें दूध और पानी का अनुपात क्या होगा, ये कह रहा है। अच्छा, आप यहाँ ध्यान दीजिए, मिल्क और वाटर का रेशियो क्या दिया हुआ है, फोर इज टू थ्री दिया है फर्स्ट में, है ना, और सेकंड का क्या दिया हुआ है, थ्री इज टू टू दिया हुआ है। कोई दिक्कत? अच्छा, ये कितना हो गया, ये दोनों मिलाएंगे, जो हमने रेशियो प्रपोर्शन में आपको बताया था, याद करिए, तो मिलाएंगे तो ये सात यूनिट हो गया और ये पाँच यूनिट हो गया। तो पहले तो हम इनका क्या करते हैं, यूनिट बराबर करते हैं। तो यूनिट बराबर किया हमने तो पाँच से ऊपर मल्टीप्लाई हो गया, सात से नीचे मल्टीप्लाई हो गया, तो बराबर हो जाएगा। तो रेशियो क्या आ जाएगा, ट्वेंटी इज टू फिफ्टीन और ट्वेंटी वन इज टू कितना, ट्वेंटी वन इज टू फोर्टीन। क्या कह रहा है कि फर्स्ट का ट्वेंटी परसेंट मिक्स किया जा रहा है, फर्स्ट का ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी का ट्वेंटी परसेंट निकालोगे तो फोर आ जाएगा, और फिफ्टीन का ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट का मतलब वन बाई फाइव, तो फिर ये फोर आ जाएगा और ये थ्री आ जाएगा, ठीक है। और सेकंड mixture ये है, तो सेकंड और फर्स्ट दोनों मिलाए जा रहे हैं, यानी ट्वेंटी फाइव और इज टू सेवनटीन में मिलाया जा रहा है, है ना। अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि टी, ये तो हो गया, सॉरी ये क्वेश्चन तो हो गया। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। ये क्वेश्चन देखिए, ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, पढ़ने में भी और बनाने में भी। आप देखिए, ध्यान से देखिए, क्या कह रहा है कि तीन कंटेनर है, ओके, जो पानी से भरा हुआ है। पहले कंटेनर का एक बटा तीन भाग, वन बाई थर्ड पार्ट दूसरे बर्तन में डाल दिया जाता है, और उसके बाद दूसरे बर्तन का वन बाई फोर्थ पार्ट तीसरे बर्तन में डाल दिया जाता है, और तीसरे बर्तन का वन बाई टेंथ पार्ट पहले बर्तन में डाल दिया जाता है। यदि अंत में प्रत्येक बर्तन में नौ लीटर पानी हो, लास्ट में ऐसा करने के बाद लास्ट में जो सारे कंटेनर में नौ लीटर पानी है, तो स्टार्टिंग में कितने कितने लीटर पानी थे, ठीक है। हमने ऐसा किया, आप ये बताओ, हमने मान लिया कि फर्स्ट में ए लीटर था, सेकंड में बी और थर्ड में सी। तो आप ये बताओ कि फर्स्ट का कितना कह रहा है, फर्स्ट का one by three part second में ऐड किया जा रहा है ना, कोई दिक्कत? फर्स्ट का जो वन बाई थ्री है वो सेकंड में ऐड किया जा रहा है, तो फर्स्ट में कितना बच गया, फर्स्ट बच कितना गया, अगर वन बाई थ्री कहीं और ऐड किया जा रहा है तो टू बाई थ्री बच गया, यानी टू बाई थ्री ये बच गया। अच्छा सेकंड कितना हो जाएगा, तो सेकंड तो पहले से आप देखो कि बी था और बी में ए बाई थ्री ऐड किया जा रहा है, है ना, बी में ए बाई थ्री ऐड किया जा रहा है। ओके, यहाँ एक मिनट, एक मिनट, हाँ आप यहाँ समझो, फर्स्ट का one by A by three, A by three B में ऐड किया जा रहा है, यानी B plus A by three, ये तो हो गया। अच्छा सेकंड का वन बाई फोर्थ ऐड किया जा रहा है थर्ड में, यानी कि थ्री बाई फोर्थ इसका बच गया, तो बचा हुआ पार्ट बी जो सेकंड पार्ट है वो B plus A by three into three by four बच, बच जाएगा। अब ये बताइए कि सी कितना बचेगा, जो थर्ड पार्ट है वो कितना बचेगा, सी प्लस बी का कितना part, one by fourth part उधर ऐड किया जा रहा है, तो सी प्लस बी का वन बाई फोर्थ पार्ट, और इसका कितना पार्ट वो बच रहा है, वन बाई टेन ए में ऐड किया जा रहा है, तो नाइन बाई टेन बच रहा है, यानी कि फाइनल इनके पास बच कितना रहा है, फाइनल इनके पास नाइन बाई टेन पार्ट बच रहा है। अब हम ए पर आते हैं, ए में आप बताइए इतना का नाइन बाई टेन ए आया है, यानी इतना का वन बाई टेन तो इधर है ना, तो इतना का वन बाई टेन हमने इधर ऐड कर दिया, और वन बाई थ्री जब हमने बी में ऐड किया था यानी कि टू बाई थ्री यहाँ बच गया था। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड आपको लग रहा हो, सॉरी थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड आपको देखने में लग रहा होगा, पर कॉम्प्लिकेटेड है नहीं, आप ध्यान से समझो अगर इधर इसे तो ठीक है। अब आगे हम देखते हैं कि आगे के क्वेश्चन में कह रहा है, इतना तक तो आप समझ गए होंगे। अब आगे कह रहा है यदि अंत में प्रत्येक बर्तन में नौ लीटर पानी है, प्रत्येक बर्तन में नौ लीटर है ना, अब ये सारा तो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है, तो हम इससे लेकर चलते हैं। तो B plus A by three into three by four equals to nine कर दे अगर, तीन से तीन, B plus A by three equals to नौ तीन तीन चौका बारह, इतना इक्वल्स टू ट्वेल्व हो जाएगा। अब ये वैल्यू किसी और में हम पुट करेंगे, ये बारह हो गया। अभी हमने क्या किया कि सी वाले पार्ट में हमने इसको पुट कर दिया, B plus A by three तो फोर कितना था, ट्वेल्व था ना, तो सी प्लस इतना, इसके जगह बारह रखेंगे, बारह गुना एक बटा चार है ना, और इतना गुना कितना है, नौ बटा दस है, नौ से तो नौ कट गया, यानी कि इतना बराबर दस डायरेक्ट आप कर लो। चार तिया बारह, तीन हो गया, तो सी बराबर हो गया कितना, दस माइनस तीन, यानी कि सी बराबर सात हो गया। ओके, सी का वैल्यू सात हो गया। अब हम आगे देखते हैं, सी का वैल्यू जब सात हो गया, ए में आप वैल्यू पुट करते हैं, A two A by three था, अच्छा B plus A by three का वैल्यू बारह है, two by two A by three plus आप देखो इसको, सी का वैल्यू सात है, सात प्लस इसका वैल्यू बारह है, बारह गुना एक बटा चार है ना, हाँ ठीक है, और इतना है, और इतना गुना वन बटा नाइन है। Okay, sorry one by nine नहीं, वन बाई टेन है ये वैल्यू, वन बाई टेन है। ऊपर में आप देखना जो अब मैंने अभी बताया था वन बाई टेन है, वन बाई टेन पार्ट जो ए में मिलाया जा रहा था सी का पार्ट, तो वन बाई टेन है। चार तिया बारह यानी दस गुना एक बटा दस, सॉल्व करके आ गया एक, यानी two A by three plus one equals to nine, क्योंकि सारा पार्ट नाइन नाइन हो रहा है। Two A by three equals to eight, A का वैल्यू हो गया बारह। जब ए का वैल्यू बारह हो गया तो यहाँ देखिए B plus A by three equals to बारह था, तो B plus four equals to बारह, यानी बी बराबर आठ हो गया, तो ए का वैल्यू बारह, बी आठ और सी कितना आ गया था हमारे पास, सात आ गया था। ये हो गया सारे कंटेनर में जो स्टार्टिंग का जो था अमाउंट कि कितना कितना है वो निकल गया हमारे पास। ठीक है, अब हम देखते हैं, आगे देखते हैं mixture एंड एलिगेशन का सारे टाइप्स का क्वेश्चन तो इसमें बता दिया गया है, एक एग्जांपल या दो चार एग्जांपल के साथ हर टाइप्स के क्वेश्चन बता दिए गए हैं। बाद बाकी अगर किसी भी तरीके का अलग तरीके का क्वेश्चन आता है तो आप उसे बस एक बार, जब भी है मैथ में यही चीज़ है कि आप क्वेश्चन को, या मैथ ही सिर्फ क्यों, आप लगभग सारे चैप्टर की बात कर लो तो आप क्वेश्चन को पहले तो बहुत अच्छे से पढ़ पढ़ा करो, और पढ़ने के बाद क्योंकि आधा आपको हिंट जो है कि कैसे बनाना है, इसको क्या करना है, वो ये आधा हिंट्स जो है आपको क्वेश्चन से ही मिल जाता है। तो ध्यान से आप क्वेश्चंस को पढ़ा करो, हर एक टाइप के क्वेश्चन आप कम से मैक्सिमम प्रैक्टिस किया करो। जैसे एक टाइप का है तो कम से कम बीस पच्चीस तीस क्वेश्चंस को आप प्रैक्टिस करो। प्रैक्टिस करने से क्या होगा कि बिल्कुल वो आपके माइंड में फिट हो जाएगा कि हाँ इस टाइप के क्वेश्चंस को ऐसे सॉल्व कर, करना है।
Mixture एंड एलिगेशन में बहुत ज़्यादा टाइप्स के नहीं आते, क्योंकि हमने क्या किया है कि रेशियो एंड प्रोपोर्शन को पढ़ा दिया और परसेंटेज भी पढ़ा दिया, तो इसमें क्वेश्चंस वहीं से निकल कर आते हैं और रिलेट करते हैं उन सारे टॉपिक से, और इसका सॉल्यूशन भी रिलेट करता है मोस्टली रेशियो एंड प्रोपोर्शन से, तो बहुत हद तक रिलेट करता है इसके सॉल्यूशंस। तो जितने टाइप्स के थे क्वेश्चंस वो ख़त्म हो चुके हैं। ये आपका लास्ट इसका लेक्चर है ratio and proportion, sorry mixture and alligation का। और बाद बाकी आपको अगर लगता हो कि किसी कोई कुछ नए टाइप के क्वेश्चन मिलते हो या फिर किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम होता हो तो आप कमेंट बॉक्स में उस क्वेश्चन को डाल सकते हैं, या फिर आपको इसमें लेक्चर में जो बताए गए क्वेश्चन है इसमें किसी भी तरीके का कोई प्रॉब्लम आता हो तो आप ये भी बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में आकर। बाद बाकी मैं यही करूँगी कि अगर आपको पसंद आता है वीडियो, ये वीडियो जब पसंद आता है तो आप एटलीस्ट एक लाइक कर दिया करो, जिससे हमें थोड़ा मोटिवेशन मिला करे। और उसके अलावा हर टाइप के क्वेश्चन जो कि मैं हमेशा आपसे बोलती हूँ कि मैं आपको शेयर करने के लिए नहीं बोलती, मैं आपको बस ये बोलती हूँ कि जिस भी, जो भी आपने पढ़ा, जो भी आपको लगा कि नहीं ये अच्छा है, तो आप उसे खुद पहले सॉल्व करो और उसके बाद अपने दोस्तों को या फिर जो भी हैं आपके साथ पढ़ाई करते हैं, क्योंकि जब भी हम पढ़ाई करते हैं तो एक ग्रुप में पढ़ाई करते हैं, तो जिनके साथ भी आप पढ़ाई कर रहे हो उनका हेल्प करो, उन्हें बताओ कि इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करते हैं। ये सारी चीज़ आप उनसे, उनसे शेयर किया करो। शेयर इन द सेंस कि खुद बताया करो कि हाँ कैसे पढ़ते। इससे क्या होगा, बेनिफिट इसका दो होगा, एक तो आपके साथ जो है उन्हें भी पता हो जाएगा कि कैसे बनाते हैं, उन्हें भी इस इन सारे मेथड्स के बारे में पता चलेगा। और दूसरा बेनिफिट जो आपको होने वाला है और सबसे बड़ा बेनिफिट वो ये है कि अगर आप किसी एक चीज़ को किसी दूसरे को पढ़ा रहे हो, जो आपने पढ़ा हो वो किसी दूसरे को पढ़ा रहे हो, रिवीजन भी आपका हो गया। और जब आप किसी को पढ़ाते हो तो आप अपने तरफ से पूरा एफर्ट लगाते हो कि वो बिल्कुल ही अच्छे तरीके से आप सामने वाले को समझा सको। इससे क्या होता है कि जो भी आप पढ़ा रहे हो सामने वाले को, वो आपके माइंड में बिल्कुल, इवन ये कह लो कि परमानेंटली तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ एक लॉन्ग लास्टिंग टाइम के लिए ये आपके माइंड में सेव हो जाता है। तो आप अपने साथ जो भी हैं, जो भी आप पढ़ाई करते हो जिनके साथ भी, उनके साथ ये सब कुछ उन्हें सॉल्यूशन दिया करो, बताया करो, उन्हें पढ़ाया करो, कोशिश करना पढ़ाने का। अगर आप नहीं पढ़ा पाते तो मैं यही बोलूँगी कि आप फिर ऐसे मैटर में अगर आपको थोड़ा भी पसंद आता है ये वीडियो तो आप शेयर किया करो अपने दोस्तों के साथ, शेयर कर दिया करो, जिससे कि आपको जो बेनिफिट हो रहा है वो सामने वाले को भी मिल सके। ओके, और मैं यही कहूँगी कि थैंक यू आप, आप लोगों ने जितना अभी तक वॉच किया, यानी कि थैंक्स फॉर दिस लव, इतना आप लोगों ने अपना टाइम दिया, इसे देखा।
बस all the best wishes from my side कि आप अच्छे से प्रिपेयर करो और जो भी आने वाला आपका एग्ज़ाम हो उसमें आप अच्छा से अच्छा करो। Okay, thank you, keep on watching.